इस पालक लिया है आज इस पालक से मलब उटल बोलते हैं हम साउथ इंडिया का बहुत फेमिस डिश है यह मलब उटल बनाने वाली हूं यह एक तरह का ग्रेवी सबजी है साउथ में बहुत फेमिस है इसके लिए मैंने एक गहती पालक लिया है इसको अच्छी तरह से धो के रख लिया है अब इसको हम छोटे-छोटे तुकडों में काट लेंगे काट लेने के बाद इसको हम कुकर पी बनाएंगे मैं बताती हूं कैसे बनता है तेखिए मैंने कुकर रख दिया है कुकर गया सान कर दिया है कुकर में हम इस छोटे-छोटे तुकडे काट के रखेते पालक के इसको डाल देंगे और इसमें हम चना का दाल अच्छी तरह से मैंने भीगो के रखा था अधा गंटा उसको मैंने इस कप से इस कप से एक कप चना का दाल भीगो के रखा था उसको भी डाल दे आप चना का दाल ले सकते हैं मूंग का दाल ले सकते हैं इन दोनों दालों में से कोई सभी एक दाल ले सकते हैं या हर हर का दाल कोई भी डाल ले सकते हैं मैंने आज चना के दाल लिया है इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे हल्दी तो इसे हेंग डालके हम इसे एक सीटी या दो सीटी इससे ज्यादा नहीं सीटी लगा कर फिर प्रेशर हो आफ होने के बाद दिखाएंगे आपको इसको हम दो सीटी आने तक तुपकर देखिए दो बीसी लागे हैं इसको हम खोल के देखे हैं अभी देखिए हमारा पालक और यह अच्छी तरह से पग गया है अभी हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे प्रेश करके एक बाद अभी हम क्या करेंगे इसमें मैंने थोड़े से नारियल निकालके रखे हैं यह नारियल और हादा चमच इसमें जीरा डालके हम पीस के आएंगे और इस पे डालेंगे तक तक इसको सिमर में पकने देखिए मैंने मिक्सी जार में नारियल और एक चमच जीरा डाल दिया है अब इसको हम पीस के आएंगे अच्छी तरह से पीस लिया है अब इसको इसमें डाल दें थोड़ा सा पानी डालके चना डाल और पालक का हमारा सब्जी बिल्कुल रेडी हो गया है अब इसके उपर हम एक तड़का देंगे यह रेडी हो गया है अब एक तड़का हम इसमें लगाएगे इसके लिए मैं एक पैन रख देती हूं इसमें हम थोड़ा सा यह डाल लेंगे इसमें हम सरसो डाल देंगे दो लाल बिर्स डाल देंगे उलत दाल थोड़ा सा चना दाल थोड़ा सा हृँगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगष न फेचपा है harbor मन apostles को दिए ऐस में टृड़कभू़्यधन सबस्सक्पा पत्रण एक रस म्न खाशिसया का Ward करण में दूत मजब जाएं अजय तरके को हमीजने केक हगाते हैं एक्सटर केक केक पर आएंगे देखें और आएंगे हमारा चनादार और पालक का सबजी इतना बढ़िया बना है इतना ब्यूटिफल बना है और इसे इतना स्वार्द लगेगा आप इसको एक बहर बना के देखिए बनाना तो बनता ही है ना टेस्टी सबजी है ये आप इसको एक बहर बना के देखिए अगर मेरे वीडियो आप आसान से देख सकते हैं नेक्स्ट दूसरे रेसिपी के साथ आप से मिलूंगे तिल देन गुडबाई टेक क्यार